नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, अगर आप भी करते हैं ऐसा तो किडनी में हो सकता है इन्फेक्शन। ये है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। किडनी का काम होता है शरीर के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालना। विषाक्त पदार्थ अगर शरीर में नहीं रहते हैं तो खून भी साफ रहता है और पाचन तंत्र भी सुचारू रूप से कार्य करता है। लेकिन हम अपनी खाने पीने की ख़राब आदतों की वजह से किडनी को बहुत नुकसान पहुंचा देते हैं और फिर कई सारे रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। आइए जानते हैं कि खान पान के दौरान किन बातों का ख्याल रखना चाहिए ताकि आप फिट रह सकें। सॉफ्ट ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक या सोडा ज़्यादा किडनी के दुश्मन होते हैं। दरअसल में सॉफ्ट ड्रिंक्स में आर्टिफिशियल स्वीटनर होता है, जिसके लगातार प्रयोग से शरीर इसका आदी हो जाता है। इसके दुष्प्रभाव की वजह से मोटापा, डायबिटीज़, किडनी स्टोन जैसी कई गंभीर बीमारियां आपको हो सकती हैं। नमक, नमक की हमारे शरीर को एक सीमित मात्रा में ज़रूरत होती है। ज़रूरत से ज़्यादा नमक खाने से शरीर को कई तरह की समस्याएं हो सकती हैं। ज़्यादा नमक के कारण ब्लड प्रेशर की समस्या आम है, लेकिन इससे आपको किडनी की समस्या भी हो सकती है। दरअसल खाने में अधिक नमक के प्रयोग से लीवर में एक लिक्विड बनता है, जिसकी वजह से लीवर में सूजन आ जाती है और किडनी भी प्रभावित होती है। एक सामान्य व्यक्ति को एक दिन में लगभग पाँच ग्राम नमक की ज़रूरत पड़ती है। ज़्यादा मीठा खाना है खतरनाक। जी हाँ, चीनी से मिलने वाले ग्लूकोज और फ्रक्टोज शरीर के लिए ज़रूरी होते हैं, लेकिन अगर आप चीनी का ज़्यादा सेवन करते हैं तो ये हमारे स्वास्थ्य के लिए यानी कि ब्लड का शुगर लेवल बढ़ा देता है। इसलिए आपके लीवर और किडनी को भी ये ख़राब कर सकता है, यानी कि हमारे स्वास्थ्य के लिए डैमेज वाला होता है ये। कम पानी पीना। जी हाँ, किडनी का काम शरीर के जहरीले पदार्थों को बाहर निकालना और खून को शुद्ध करना है। किडनी पेशाब के माध्यम से शरीर के विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालती है, इसीलिए इसे अच्छी तरह काम करने के लिए पर्याप्त पानी पीना जरूरी है। कम पानी पीने से ये जहरीले पदार्थ पेशाब की नली में जमने लगते हैं और गंभीर रोग पैदा करते हैं। इसके अलावा कम पानी पीने से किडनी में पथरी होने की संभावना भी बढ़ जाती है। पेशाब रोकने की आदत। जी हाँ, किडनी के रोगों की सबसे बड़ी वजह पेशाब को रोकना है। पेशाब देर तक रोकने से आपको किडनी में स्टोन होने की संभावना तो होती ही है, इसकी वजह से किडनी फेल भी हो सकती है। देर तक पेशाब रोके जाने की वजह से किडनी का संक्रमण भी हो सकता है आपको। इसीलिए बहुत देर तक आपको पेशाब रोक करके नहीं रखना चाहिए, अन्यथा आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। तो ये थी वो जानकारी जिसके सहारे आप अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं और किडनी के इन्फेक्शन से बच सकते हैं। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।